यहां उपस्तित माननी प्रधान मंत्री जी को मेरा साधर प्रडाम और हमारे ब्लोग सिवापुरी में आपका हार्दिक अभिनंदन एवन स्वागत है मेरा नाम चंदा देवी, गाउ का नाम रामपूर, पोष्ट बर की ब्लोग सिवापुरी जीलावारार्सी है मेरे समू का नाम राधा महिलाव सहन सहायता समू है, जिसमें मैं अध्यक्ष हूँ मेरे ग्राम संग्ठन का नाम महादेव महिला ग्राम संग्ठन है, जिसमें मैं इसी सदस्य हूँ मेरे परिवार में कुल पान सदस्य है समू से जुडने से पहले मेरी आर्थिक इस्तिती अच्छी नहीं थी, इसलिए हमारे बच्चों का रहन सहन, उनका खान पान, उनकी सिच्छा ब्वस्था देखने में, मुझे काफी कठिलाईयों का सामना करना पड़ा एक दिन कुछ दीदियां हमारे पास आई, उन्हें ने हमें समू के बारे में बताया, और हमें समझाया कि समू के माध्यम से हम जुड़ कर कैसे अपने आर्थिक रोजगार को बढ़ा सकते हैं, और अपने आर्थिक इस्तिती को सुधार सकते हैं, फिर हम समू में जुड़े, इस प्रकार जब हमारे शमू में 15,000 रुपए आर्यव की राशी आई, तो उसे हमने लेकर खेती की शुरुवात की। सबजी की खेती से मुझे 30,000 रुपए का इंकम हुआ, जिससे की मैंने 15,000 रुपए अपना जिर्ट चुकाया और 15,000 रुपए कई मुझे बचत हुई। सब्सक्राइब तो रुपए कर्ती गई और मेरी आर्तिक इस्तिती में काफी सुधार आया, आर्तिक इसिती में प्रम काप मेरे भदेट पुसर और उनकी सिछा व्यस्था में मेंगी काफी बदलाव आया। बैंका फिंद्याबर्की में बैंक सकी के रूप में कारे करने लगी फिर यहां से मेरी आर्थिक स्थिति में और सुधार आया और मैं आत्मनिर्भर बनने के साथ मेरी एक अपनी अलग पहचान बनी बैंक सकी के रूप में फिर मेरी खेती के माध्यम से और मेरी बैंक सकी के मा इसका पूरा श्रे मैं मानेनिय प्रधान मंत्री जी को देना चाहती हूं कि उनके माध्यम से हमें आत्मा निर्भर बनने का जो सवभागय प्राप्त हुआ उसके लिए हम उनको कोटी-कोटी धन्यवाद देना चाहते हैं और मैं उनसे आगे ऐसे ही अनुरोद करना चाहूंगी कि वो महिला ससक्ती करण के लिए और भी कई सारी योजनाय लेकर आएं जिनसे की हमारी छेत्र की महिला आएं इनसे जूड कर लाभान्यत होकर आत्मा निर्भर बनने का प्रयास करें जय हिन जय भारत प्रयास करते हैं इस वज़े जो हम आज हासिल कर पाएं यह हमारा सभाग्य है कि हम आपके सामने उपसित हैं सर और आपके सामने दो बाते बोल रहा हैं सर यह हमारे लिए बहुत बड़ी गर्विक अरे यह समयला इतालिय बजाएगी अच्छा चन्ना देवी जी बच्चे क्या पड़ते हैं सर अभी मेरी बीटिया कच्छा साथीन और हमारा बएटा अभी कच्छा तीन में हैं सर लिए आगर हमारी आर्दि की स्थिती अच्छी रही है बोख सेलफ हेल्फ हुजू रखते हैं है उन्सकर बैंकस के बन गई है और अपिनी मुन की महिलाओ का भी ध्यान रखते हुए हमारा नाल जो करते हैं मैं उसको पूरा करते हैं अच्छा आप लगपती दिजी बन गई मेरा सपना है एंको भी बताना चाहता ऑग जैसे परिवार की वांताहीं इस देश में दो करोड दो करोड माता हो बैनों को मुझे लगपती बनाना है तो आपकी बात जब सुनेंगे न तो लोगों को विश्वात हो जाएगा लगपती दीदी बन सकते हैं सर ये कहने कि बात नहीं हैं हम लोग बोल नहीं पाते हैं हमारी दरह बहुसर्टारी बीदियां जो समुख माधयम से जूड़कर आत्म इवर बनी अजर्ट पती दीदी बनी हैं सर मैंट्मनी यह आपके समुकम मैं काम बताता हूं कर सकते हैं क्या सर पॉरी तरह देखिए हमारे देश में आजकल शादी ब्याँ होते हैं तो वो खड़े-खड़े खाने का रिवाज शुरू हो गया तो लोगों को लगता है कि दूबारा मिलेगा ना इसलिए ठाली बर देते हैं और फिर आदा छोड़ देते हैं तो खाना बरबाद हो जाता है किसे के घर मे जन्मदीन है तो भी खाना बरबाद हो जाता है अगर आपके सेल्फ हेल्प कूर की बेहने उनको परोसना कैसे उसके ट्रेनिंग हो जाए उनके अच्छे कपड़े हो जाए फिर वो हाथ में मोजे-बोजे पहन करके दस्तक पहन करके परोसने के लिए जाए ऐसे लोगों में तो खाना तो बचेगा ही बचेगा जो लोग आते हैं उनको भी अच्छी सर्वीस मिल जाएगी आपकी बहनों को कमाई हो जाएगी और जब भोजन समार में जाते हैं तो घर जाते समय वो भी कहेंगे नहीं भी आप भी बच्चों के लिए थोड़ा ले जाईए तो घर में नुट्रेशन का प्रॉब्लम भी सोल हो जाएगा तो मैं सबता हूँ एक ऐसा काम है कि जो लोग खाना खराब करते हैं फैंक देते हैं अगर परोशनी की विवस्ता नियम से बन जाए तो बहुत कुछ बच सकता है तो ऐसा काम कर सकते हैं आपको बहने कर सकती है तो सब को ट्रें करोगी आप जी सर बिल्कुल और मैं भी योगी जी को बताता हूँ कैसे लोग जो अपना सम करें तो आप जैसे लोगों को बुराएं और वो परोशना का काम समाले अजया आपके गाउं में स्वच्छता का अभियान का कुछ होते हैं लोग जी सर करते हैं सर जगा जगा लगाए गया है कूडा उसमें फेकते हैं सर फिर वहां से गाड़ी आती है ग्राम पंचायत के जगा बनी है तो वहां पर जाते हैं सर नहीं लेकिन उसमें जो को खाद बनाना खेत में उप्योग करना ऐसा कुछ हो रहा है क्या कि अधिसा शुरुवात हुई है सर अभी थोड़ा समय लगेगा सर किसी सिसकी सुरुवात होती है सर तो उसको बनने में थोड़ा समय लगता है फिर अभी तो शुरुवात हुए है सर दीरे दीरे हो जाएगा अचाहिए आप परशुपालन करते हैं आपके हां तो मालूम है यह हमुल वाला डेरी वाला दूद लेता है भी वो पैसे ज्यादा देता है पता है वो पता नहीं है चलिए चंदा जी आपके बहुत झीज़्यादा जुच्ट झालूम टूमझा हुण झालूम झालूम झालूमदा जैसे हां जीरे वो ंफके हैं वो जीरे चुच St. क्यों दो पताूम झालूमझाय करते हैं पता हैं है यहुत आपके हैं पता है जो